नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब। मैं हूं अनिंद्य चक्रवर्ती। देश के किसानों की बहुत बड़ी जीत हुई है। जो तीन कानून लाए गए थे कृषि कानून, उनको वापस ले लिया गया है और लिया जा रहा है। प्रधानमंत्री जी ने इसका ऐलान कर दिया है। और इन कानूनों से क्या होता कि किसानों को जो एक न्यूनतम दर मिलता है, एमएसपी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो मिलता है, वो धीरे धीरे चला जाता। किसान जो पैदा करते हैं वो उसकी खरीदारी प्राइवेट बड़ी कंपनियों के हाथ में चला जाता। निजीकरण आप कह सकते हैं खेती का होने वाला था और उस पर रोक लगा दिया गया। ये कोई रोक इसलिए नहीं हुआ है कि अचानक सरकार को लगा कि नहीं ये कानून सही नहीं है, ये इसलिए हुआ है क्योंकि किसानों ने लगातार दबाव बना के रखा, धरने पर रहे हैं, एक साल से वो लड़ रहे हैं इसके खिलाफ, वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और उसके दबाव के चलते ये वापस लिया गया है। और मैं ये जीत सिर्फ उन किसानों की नहीं कर रहा हूँ जो दिल्ली के बाहर आप देखेंगे पंजाब हरियाणा से आए हुए और कुछ और राज्यों से आए हुए हैं, राजस्थान से आए हुए किसानों की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। मैं उन किसानों की भी बात कर रहा हूँ जिनको इन कानूनों के बारे में कुछ पता नहीं है, जिनको अगले कुछ सालों में कम से कम इन कानूनों से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन 10-20 सालों में उनको पता चलता कि इन कानूनों के चलते उनके हाथ से कृषि पूरी तरह से निकल गई है, उनकी हालात हालत और भी खराब हो गई है। उनकी भी ये जीत है। और ये जीत इसलिए भी महत्वपूर्ण है, सबके लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस जीत से एक चीज़ पता चलता है कि चाहे जितना भी लोकप्रिय कोई भी सरकार हो, जब वो सरकार एक तरफा कानून लाती है, एक तरफा डिसीशंस लेती है, तब लोकतंत्र में उसके खिलाफ वापस आवाज़ उठाना बहुत ज़रूरी है। और जब ये एकजुट होकर लोग ऐसे चीज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे जो उनके खिलाफ है और जो एक तरफा है, जिस पर कोई बातचीत के बिना ये चीज़ें लाए गए हैं, तभी सरकार पर दबाव पड़ेगा। जितना भी लोकप्रिय सरकार हो, जितनी भी बड़ी उनके पास बहुमत हो, उस सरकार पर दबाव पड़ेगा और इसीलिए ये वापस लिया गया है। हाँ, लोग कहते हैं कि ये इलेक्शन स्टंट है, इलेक्शन के लिए किया गया। हाँ, लेकिन यही लोकतंत्र है। इलेक्शन इसीलिए होता है क्योंकि इलेक्शन में जब लोग कैंपेन करने जाते हैं नेता, तब उनको एक अंदाज़ा हो जाता है कि जो उन्होंने पॉलिसी नीतियां जो वो लाए हैं, उन लोग इनके बारे में क्या सोच रहे हैं। और चाहे वो उत्तर प्रदेश इलेक्शन आ रहा हो, और आप जानते हैं कि अभी अभी BJP के दिग्गज नेता उत्तर प्रदेश में बूथ लेवल मीटिंग वगैरह करके आए हैं, और वेस्टर्न यूपी में खासकर जो BJP के खिलाफ एक किसानों में गुस्सा है, ये ये कानून लाने के लिए। और पंजाब, जहाँ पर भी मोदी सरकार के खिलाफ गुस्सा है, इतना हुआ कि अकाली दल जो कि एनडीए की एक अंश था एनडीए का, वो पार्टी निकल गई है। तो ये जो हुआ है ये इलेक्शन के कारण हुआ है और इलेक्शन और लोकतंत्र एक तरीके का एक, मैं कह सकता हूँ, एक अस्त्र है लोगों के हाथ में। इलेक्शन लोकतंत्र का एक सेफ्टी वाल्व है। आपने देखा है ना प्रेशर कुकर में कैसा सेफ्टी वाल्व होता है? वो सेफ्टी वाल्व इसलिए होता है ताकि जब ज़्यादा प्रेशर बन जाए वो निकल जाए। तो इलेक्शन उसी तरीके का है। इलेक्शन एक आभास देता है नेताओं को कि जो नीतियाँ वो ला रहे हैं, जो चीज़ें वो कर रहे हैं, वो लोगों के खिलाफ है, लोग उससे संतुष्ट नहीं हैं और वो वो वापस लेते हैं। और ख़ासकर इकोनॉमी में ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि किसी भी इकोनॉमी में लोकतंत्र हो, कहीं पर भी हो, जो पूंजीपति है, जिनके हाथ में पैसा है, जिनके पास जिसको आप कह सकते हैं ज़मीन है, ये ये लगभग इकोनॉमी को चलाते हैं। ये सच है, ये सच्चाई है। तो जब लोकतंत्र में उनके लिए ही सिर्फ सिर्फ सूट बूट वालों के लिए, सिर्फ अमीरों के लिए, सिर्फ कॉरपोरेट के लिए नीतियां होती हैं, तब इलेक्शन आकर उसको रोक सकता है, तब चुनाव आकर ऐसा एक वो कर सकता है जिससे सरकारों को, क्योंकि सरकार, नेता वापस इलेक्शन जीतना चाहते हैं, वो इलेक्शन उनके लिए सत्ता बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो उनको तब पता चलता है कि भैया इलेक्शन जीतना है तो सिर्फ इनके लिए नहीं कर सकते। इसीलिए लोकतंत्र बहुत ज़रूरी है अमीर गरीब में जो फासला है उसको कम करने के लिए। और इसीलिए ये जो जीत हुई है किसानों की, ये सिर्फ कृषि के लिए नहीं है, सबके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये मोदी सरकार को ये सोचने में मजबूर कर रहा है कि उनकी नीतियाँ सही है या गलत है। हाँ, एक और चीज़ याद रखिएगा कि आ, मैं आपको तो आसान चीज़ें बता रहा हूँ, लेकिन इसके पीछे एक बहुत महत्वपूर्ण ये भी चीज़ है कि अगर हम देखें तो हमारे देश में जिसको हम रूलिंग क्लास या रूलिंग ग्रुप कहते हैं, वो कौन-कौन से हैं? कॉरपोरेट है, जो सत्ताधारी, जो बाबू तंत्र है, ठीक है, और साथ में जो बड़े, जिसको हम बड़े ज़मींदार या बड़े किसान कह सकते हैं, जिनके पास बहुत सारा ज़मीन है, उनका भी बहुत बोलबाला है। ये नहीं कह सकते कि ये कोई, इनको आप साइड पे कर दीजिए कोई कुछ नहीं कहेगा, जी नहीं, इनके पास बहुत ताकत है। तो आप उनके खिलाफ अगर कुछ करेंगे, अगर जो आप एक्शन ले रहे हैं उससे गरीब किसान का भला नहीं हो, अगर गरीब किसान को भी लगे कि जो एक्शन लिया जा रहा है वो सिर्फ बड़े किसान, अमीर किसान के खिलाफ नहीं, मेरे खिलाफ भी है, तो पूंजीपति का राज चल नहीं सकता। पूंजीपति ये नहीं सोच सकते कि जो बड़े ज़मींदार हैं, जिनके पास बहुत ज़मीन है, उनको हम साइड पे करके उनका बिजनेस ले लेंगे, उनका जो, जो वो है ले लेंगे, तो ये उतना आसानी से नहीं हो सकता। ये एक बहुत बड़ा संकेत हमारे सामने ये आ रहा है। और मोदी सरकार के आने वाले दिनों में आप देखेंगे 2024 में इलेक्शन है और आप जानते हैं कि ये सरकार इलेक्शन के बारे में बहुत बार बार सोचती है। तो आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में किस तरीके से इसको बैलेंस करने की कोशिश करेगी मोदी सरकार। आज का एपिसोड यही तक है। इसको हम पॉलिटिकल इकोनॉमी का हिसाब किताब कह सकते हैं, राजनीतिक इकोनॉमी का हिसाब किताब कह सकते हैं, क्योंकि राजनीति के बिना इकोनॉमी कुछ भी नहीं है। न्यूज़ क्लिक देखते रहिए, हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए।